दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज है 19 अगस्त सन 2024, सावन शुक्ल पक्ष पूर्णिमा। दोस्तों आज पूरा देश रक्षाबंधन का त्यौहार पूरे हर्षोल्लास से मना रहा है। भाई बहन का पवित्र संबंधों का ये त्यौहार पूरा देश हर्षोल्लास के साथ मनाता है। मैं कर्नल अजय हमारे चैनल की तरफ से सभी को रक्षाबंधन के शुभ और पावन अवसर पर हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करते हैं। दोस्तों आज के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे ग्रेन्स में एक महत्वपूर्ण फसल मक्का के बारे में। विशेषकर हम चर्चा करेंगे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात राज्य की मक्का के भाव और वहाँ की महत्वपूर्ण गतिविधियाँ। दोस्तों एक शुभ समाचार, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त से 24 अगस्त के बीच हमारा चैनल हमारी सब्सक्रिप्शन यानी रिसर्च रिपोर्ट पर विशेष रियायत या छूट की घोषणा की है। मात्र 4 या 5 दिन बचे हैं, आप संपर्क कर सकते हैं विशेष छूट के लिए। दोस्तों जो भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उन्हें इस बात का इल्म है, इस बात की उन्हें जानकारी है कि हमारे यहाँ हमेशा फिक्स प्राइसेस होती हैं, और लेकिन हम बीच बीच के अंदर अपने दर्शकों को, सब्सक्राइबर्स को तोहफे देते हैं, गिफ्ट देते हैं विशेष छूट का, और सब्सक्राइबर्स काफ़ी लंबे समय तक इसका इंतज़ार भी करते हैं। मौका बिल्कुल हाथ से मत जाने दीजिए, आज ही संपर्क करें। जानिए रिपोर्ट मक्का पर विस्तार से। दोस्तों महाराष्ट्र में मक्के की आवक यानी अराइवल बहुत कम है, लेकिन इस साल मक्के की शानदार कीमतों की वजह से महाराष्ट्र में मानसून में मक्के की बिजाई शानदार होने की खबर निकल रही है। गौरतलब है कि महाराष्ट्र में मक्के की आवक हर केंद्र पर काफ़ी कम है। महाराष्ट्र में मक्के की कीमत लगभग 2950 रुपये प्रति क्विंटल बताई जा रही है और ये पिछले 15 दिनों में ये लगभग 75 से 100 रुपये और एक महीने में देखें तो लगभग 200 रुपये का इजाफा हुआ है। इसका प्रमुख कारण वो पोल्ट्री फार्म की रिक्वायरमेंट के साथ साथ उपभोक्ताओं को मक्की की सप्लाई कम होने की वजह से ये तेज़ी बनी है। दूसरी ओर स्टार्च मिले और पोल्ट्री फार्म फीड की ज़बरदस्त रिक्वायरमेंट की वजह से महाराष्ट्र में मक्का के दाम शानदार रहे। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश और बिहार से महाराष्ट्र की में मक्का की सप्लाई बराबर होती है, लेकिन अभी कुछ डिस्टर्बेंस है और वो नहीं आ पा रही है। यूपी की मक्का तो महाराष्ट्र के बजाय पंजाब और दक्षिण भारत में अधिक जा रही है, क्योंकि उन्हें भाव अच्छा वहाँ मिल रहा है। और महाराष्ट्र में इस समय मक्के की अराइवल बिल्कुल कम बताई जा रही है। तमिलनाडु में मक्के की कीमत 2950 से 2970 रुपये प्रति क्विंटल बताई जाती है। गौरतलब है कि महाराष्ट्र में इस समय डिमांड अच्छी है और आने वाले दिनों के अंदर लगभग 25-50 रुपये का उतार चढ़ाव भी होने की उम्मीद है। लेकिन नए मक्के की अराइवल 15 से 20 दिनों के बीच तेलंगाना के निजामाबाद में नए मक्के की अराइवल शुरू हो जाएगी। सांगली और कर्नाटक में भी नए मक्के की छुटपुट आवक अभी जारी हो जाएगी। और खबर ये भी निकल के आ रही है कि कर्नाटक तेलंगाना में मक्के की फसल पिछले साल से ज़्यादा है, क्योंकि इस बार मानसून की मक्के की बिजाई काफ़ी अच्छी है, इसलिए संभवतः इसके भाव अब एक निर्णायक मोड़ पे आ गए हैं। साथ साथ बड़ी कंपनियां अब मक्के की खरीदारी करने में हिचकिचाहट दिखा सकती है, क्योंकि भाव अभी ऊंचे हैं और नई फसल बिल्कुल दूर नहीं है। अब हम चर्चा कर लेते हैं गुजरात से। गौरतलब है कि स्टार्च और इथेनॉल बनाने के लिए अधिक मक्के की उपयोग से मक्के की शॉर्टेज या मक्के की सप्लाई में कमी गुजरात में देखी गई थी। मक्के के भाव में गुजरात में भी अच्छी तेज़ी देखी गई और 500 से 550 रुपये प्रति किलो के भाव अभी नज़र आ रहे हैं। जहां तक बिल्टी के भाव हैं उसको 2750 रुपये से लेके 2800 रुपये प्रति क्विंटल तक गुजरात के भाव हैं। गुजरात में भी महाराष्ट्र की तर्ज पर लगभग 200 रुपये की बढ़ोतरी देखी गई है और ये मक्के एक बार 2600 रुपये के आसपास यानी 2625 रुपये तक गिरने के बाद फिर इसमें तेज बढ़ोतरी देखने को मिली है। गौरतलब है कि मक्के की ऊंची कीमतें और अच्छी बारिश के कारण पूरे देश में मानसून में मक्के की बिजाई अच्छी है। नए सीजन में फसल अच्छी आने की उम्मीद है, लेकिन पूरे देश में मक्का सितंबर के अंत या अक्टूबर में आने का संभावना गुजराती लगा रहे हैं।
गौरतलब है कि मौसम विभाग ने सितंबर में ला नीनो आने पर भारी बारिश की भी भविष्यवाणी दी है। गौरतलब है कि हमने आपको याद होगा कि साउथ वेस्ट मानसून की अग्रिम विश्लेषण करते हुए कहा था कि जुलाई थोड़ा सा असामान्य बरसात रह सकती है, लेकिन अगस्त सितंबर में अच्छी बरसात हो सकती है। इसकी पुष्टि अब मौसम विभाग भी कर रहा है। गौरतलब है कि गुजरात में आमतौर पर मक्के की बुआई कम होती है, लेकिन इस साल किसानों ने अच्छी बिजाई की है और पिछले सालों के मुकाबले इस साल गुजरात में अच्छी मक्के आने की संभावना है। दोस्तों, हम अब चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में नई मक्का आने पर भाव घटने की संभावना मध्य प्रदेश के व्यापारी लगा रहे हैं। गौरतलब है कि मध्य प्रदेश में की मंडियों में मक्का की कीमत फिलहाल लगभग 2500 रुपये प्रति क्विंटल है और अभी लगभग 200 रुपये से 250 रुपये की तेज़ी देखी गई है और नई मक्का की आवक शुरू होने पर इसमें कुछ दाम गिर सकते हैं। मक्के में तेज़ी का कारण मध्य प्रदेश के व्यापारियों के अनुसार इथेनॉल संयंत्र बनाए हैं और मक्के की मांग बढ़ने से इथेनॉल की कीमत तेज़ी से बढ़ी है। उत्तर प्रदेश, बिहार में गर्मी की मक्के आई तो बारिश के कारण क्वालिटी खराब हो गई थी, जिससे बाजारों में तेजी आ गई थी। नया मानसूनी मक्का निजामाबाद से आएगा, जो लगभग 1 से 1.5 महीना लेगा। ये कहना है मध्य प्रदेश के व्यापारियों का। यहाँ तक मध्य प्रदेश की छिंदवाड़ा से नई मक्के की आवक लगभग 1.5 महीने बाद शुरू हो जाएगी और दूसरे राज्यों से भी मक्का चारों तरफ आएगा। सरकार ने मक्का की आयात यानी इंपोर्ट की इजाज़त तो दी है, लेकिन इसका बाज़ारों पे कोई अभी असर नहीं है। मक्के का आयात भी ज़्यादा नहीं किया गया है, जिससे लोकल बाज़ार पे कोई असर नहीं आया है। देश भर में मक्के की अच्छी बिजाई के समाचार हैं और अब तक मौसम फसल के अनुकूल रहा है, लेकिन यदि अगस्त और सितंबर में तेज़ बरसात हुई, जिसकी प्रबल संभावना है, तो मक्के की फसल प्रभावित हो सकती है। तो दोस्तों, ये था एक ब्रीफिंग और ब्रीफ आउटलुक मक्के का। दोस्तों, गेहूं पर हमारी गेहूं, मक्का, बाजरा और जौ पे हमारी अग्रिम विश्लेषण तेजी का सही साबित हुआ है। आप भी यदि मक्का, बाजरा, गेहूं या दूसरे अनाज की फसलों का देखते हो।
व्यापारी बंधुओं, महत्वपूर्ण ये रहता है कि समय से माल खरीदना और समय से माल बेचना और अग्रिम अनुमान विश्लेषण, बाजार की स्थिति, फसलों की स्थिति, ये सभी एक महत्वपूर्ण फैक्टर्स है जो कि कोई भी विश्लेषण करने में, अग्रिम विश्लेषण में मददगार साबित होते हैं। लेकिन भारतीय अनुसंधान पद्धति यानी फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजी और फंडामेंटल एनालिसिस का एक अद्भुत संगम Ajayastromoneyguru चैनल पर मिलता है और यही वजह है कि हमारा जो विश्लेषण काफ़ी हद तक रियलिटी से मैच करता है। लेकिन साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि हमारा डिस्क्लेमर्स, हम ये सभी जानकारियाँ आपको रिसर्च और अनुसंधान पर्पज से देते हैं। किसी भी प्रकार की लाभ हानि का जिम्मेदारी हमारा चैनल नहीं लेता। दोस्तों, ये भी ख्याल रखिएगा, कोई भी बल्लेबाज जिस प्रकार हर ओवर में 6 छक्के नहीं मार सकता, हर बॉलर हर बॉल पर विकेट नहीं ले सकता, उसी प्रकार हर अनुसंधान 100 में से 100% सही होता है, लेकिन हमेशा सही नहीं हो सकता। इन सब सीमित कुछ लिमिटेशंस को ध्यान में रख के आप हमारा चैनल देखिए। दोस्तों, हमारे कंपटीटर चैनल्स बहुत प्रयास कर रहे हैं कि हमारे चैनल को let down किया जाए, लेकिन परफॉर्मेंस करनी पड़ेगी, अनुभव दिखाना पड़ेगा, सूचनाएं आदान प्रदान करनी पड़ेगी, तब आपका चैनल कुछ तरक्की करता है। 1,67,000 से अधिक का हमारा परिवार हो चुका है रजिस्टर्ड यूजर्स का। 1 करोड़ 32 लाख से अधिक आसपास व्यू हुए हैं। ये सब आपकी मेहरबानी और आपके प्यार से है। दोस्तों, हमारी विशेष पेशकश 15 अगस्त से 24 अगस्त के बीच हमारे सभी सब्सक्रिप्शंस पर विशेष रियायत या छूट की घोषणा है। विशेष रियायत के लिए संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.